Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है because इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ATKT के जो स्टूडेंट्स हैं FY और SY में, जिनको भी ATKT थी, जो अभी TY में है या जो अभी SY में है और जिनको FY की ATKT है, तो अभी आपने देखा होगा कि यूनिवर्सिटी की तरफ से नोटिफिकेशन आ गया है कि जो FY और SY का जो बैकलॉग है, जो ATKT के स्टूडेंट्स है, उनका एग्ज़ाम होगा MCQ pattern के बेस पे। अब ये जो MCQ pattern के बेस पे एग्ज़ाम होगा तो वो सारी चीज़ें, वो सारे नोटिफिकेशंस, वो सारे गाइडलाइंस तो आपको अपने कॉलेज के बेसिस पे तो मिलते ही रहेंगे, लेकिन यहाँ पे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि MCQ pattern में अगर आप एग्जाम अटेम्प्ट करोगे तो MCQ को अटेम्प्ट कैसे करें। तो how to attempt MCQs, how to clear your ATKT examinations, how to study for theory subjects, how to study for practical subjects and किस तरीके से MCQ को अटेम्प्ट करना है, सारी चीज़ें बताऊंगा। तो लास्ट तक बने रहे, वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो ही आपको लास्ट में लाइक करना है ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो अभी हम डिस्कस करेंगे कि आपको MCQs किस तरीके से पूछे जाएंगे और सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आता है कि MCQ का प्रिपरेशंस कैसे करें। So all points I am going to guide you, all tips I am going to give you जो आपको काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। इसके पहले जो TY के स्टूडेंट्स थे उनको भी MCQ pattern में जो एग्जाम लिया गया उनमें काफ़ी ज़्यादा उनको बेनिफिट मिला था। तो वही सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि एग्जैक्टली कैसे प्रिपेयर करना है। So important tips before starting. सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना पेपर पैटर्न समझना है। अगर आप कोई भी एग्जाम अटेम्प्ट करते हो, भले वो स्मॉल एग्जाम हो या भले वो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, सबसे पहला स्टेप है आपको अपना पेपर पैटर्न समझना है। अगर हम MCQ की बात करें तो MCQs usually आपको 25 MCQs पूछे जाते हैं, तो that depends कि वो कितने MCQs पूछे जाएंगे, लेकिन 25 MCQs अगर आपको पूछे जाते हैं तो बेसिकली 25 पूछे, 30 पूछे, 40 MCQs पूछे तो भी आपको ये ध्यान रखना है कि पेपर पैटर्न किस तरीके से है। तो पेपर पैटर्न यहाँ पे MCQs में ज़्यादा टेंशन वाला नहीं है because यहाँ पे सारे के सारे तो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। तो that is number one. Number second, study the important concepts of each chapter. So whenever you are attempting any MCQs, students do what? Students see the MCQs which are given behind the book. तो बुक के पीछे जो MCQs दिए होते हैं, मतलब हर चैप्टर के पीछे जो MCQs दिए जाते हैं वही MCQs पढ़ते हैं और एग्जाम में जाते हैं।
और एग्जाम में कोई दूसरे ही MCQs आ जाते हैं और वो कहते हैं कि ये MCQs तो आए ही नहीं। तो बेसिकली मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा जिससे आप कोई भी टाइप के MCQs अगर पेपर में आए तो भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो। उसके लिए एक ही काम करना है, आपको हर चैप्टर के कंसेप्ट्स के ऊपर ध्यान देना है। So whatever is the basics, whatever is the concepts of every chapter, you have to concentrate on that. अगर आप कंसेप्ट्स के ऊपर फोकस करोगे तो कंसेप्ट से ही तो MCQs बनेंगे। तो MCQs सॉल्व करने का एक सिंपल तरीका, आप कंसेप्ट्स के ऊपर फोकस जरूर करना। फिर प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स थे उसको ध्यान से देखना। आप कहेंगे प्रीवियस ईयर में तो MCQs पैटर्न नहीं था, लेकिन कुछ मार्क्स तो MCQs आते थे, तो 20 मार्क्स के लिए या 10 मार्क्स के लिए जैसा आपका पेपर पैटर्न है वैसा आपको MCQs प्रीवियस पेपर पैटर्न से एनालाइज करने हैं और वो सारे MCQs को एक बार स्टडी कर लेना है। जैसे मैंने आपको बताया, एनालाइज करना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को, because previous year question papers also plays a very vital role for attempting the examination. Since the paper pattern is now changed, since you are going to attempt uh, the theory subjects and practical subjects as the MCQ pattern, तो उसमें आपको previous year का भी benefit मिलेगा। जो previous year के papers में MCQs पूछे गए हैं उसको भी एक बार आपको analyze करना पड़ेगा। और एक थंब रूल है फॉर सॉल्विंग MCQs. आप कोई भी स्ट्रीम से हो, अगर आप साइंस से हो, अगर आप कॉमर्स से हो, अगर आप आर्ट्स से हो, अगर आप कोई भी स्ट्रीम से हो, आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है और वो है concept clarity. Unless and until your concepts are clear. देखो MCQs जो बनते हैं वो कंसेप्ट से बनते हैं। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आपको जो चार ऑप्शंस पूछे जाते हैं, चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन आपका सही आएगा, लेकिन अगर आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तो आपको ऑप्शंस की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो I usually say that you should focus on the concepts. If you are cleared with the concepts, the options will be a base, the options will be playing secondary role. Options से आपको आंसर करना बहुत easy जाएगा, लेकिन अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो चारों ऑप्शंस आपको डिफिकल्ट लगेंगे, आपको लगेगा कि कौन सा इसमें से सही ऑप्शन हो सकता है। तो वो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको MCQ का आंसर नहीं आता है, थोड़ा बहुत कंसेप्ट आपका क्लियर है, तो भी हम किस तरीके से MCQs को अटेम्प्ट करना है ताकि चांसेस बढ़ जाए हमारे MCQs राइट होने के। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, चार ऑप्शन में से जो भी मन करता है वो ऑप्शन को टिक मार्क करते हैं, तो फिर आपका आंसर गलत हो जाएगा। पहले कैसे होता था, थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स में अगर आप थोड़ा बहुत भी रिलेटेड लिखते थे तो आपको थोड़ा बहुत मार्क्स मिलता था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होने वाला है। आएगा तो डायरेक्टली आपको सही आंसर आएगा, गलत हुआ तो डायरेक्टली आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे। तो इसलिए इसके ऊपर हमको ध्यान से फोकस करना है। तो ये सारे स्टेप्स आपको ध्यान रखने हैं MCQs अटेम्प्ट करने से पहले। अगले पॉइंट में जाते हैं थियरी सब्जेक्ट्स। अब बहुत सारे बच्चों का मुझे कमेंट आता है, बहुत सारे बच्चे मन में सोचते रहते हैं कि किस तरीके से थियोरी सब्जेक्ट्स को प्रिपेयर करना है, because theory subjects में तो हमने क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर ऐसे पॉइंट्स पढ़े थे, तो उसको हमें एमसीक्यू पैटर्न में अगर पूछा जाएगा तो कैसे पढ़ना है। उल्टा मैं अगर कहूँ तो थियोरी सब्जेक्ट्स को अगर एमसीक्यू पैटर्न में पूछा गया तो बहुत ईजी बन गया है। आपको क्या करना है, सबसे पहला तो पॉइंट ये अराइज होता है कि how to start theory subjects, because you have learned all question answer format, you have learned some paragraphs, you have learned four five pages per chapter, how to deal with that. तो सबसे पहला शॉर्टकट मेथड बच्चे अप्लाई करते हैं, जो चैप्टर के बाद MCQs दिए होते हैं उसको वन टाइम गो थ्रू करते हैं, उसको वन टाइम पढ़ लेते हैं और कहते हैं कि हमने पढ़ लिया। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। मैं आपको स्टेप्स बताऊंगा कि किस तरीके से आपको उसको पढ़ना है। All MCQs are based on concepts, सारे MCQs आपके कंसेप्ट्स के बेस के ऊपर डिपेंड करते हैं, कंसेप्ट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो आपको हर चैप्टर में से कंसेप्ट्स के ऊपर फोकस करना है। जितना आप कंसेप्ट्स के ऊपर फोकस करोगे उतना आपके एमसीक्यू सही आएंगे। आपको एक चैप्टर लेना है, चैप्टर के सारे कंसेप्ट्स को एक बार पढ़ लेना है। कंसेप्ट्स को पढ़ने के बाद फिर आपको चैप्टर के लास्ट में जो MCQs दिए हैं उसे अटेम्प्ट करके देखना है कि आपको वो कंसेप्ट्स रिवाइज हो रहे हैं या नहीं। यही सही सही तरीका है MCQs पढ़ने का। डायरेक्टली आप MCQs पढ़ोगे तो 200, 300, 400 जितने MCQs पढ़ो आपको उसका कुछ भी बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो वो आपको ध्यान रखना है। Next point, study all concepts of each topic and then try to attempt MCQs. जो मैंने आप, अभी आपको बताया, पहले आप कंसेप्ट्स को क्लियर करें, then आप MCQs पैटर्न में जाए। Read the question first and then option. तो क्वेश्चन पहले पढ़े फिर ऑप्शन पढ़े, तो आप कहेंगे सर ये तो हम जानते हैं, लेकिन क्वेश्चन सही तरीके से पढ़े। क्वेश्चन पढ़ने के बाद फिर ऑप्शंस को पढ़ना है और ऑप्शंस देखने के बाद ये देखना है कि उनमें से जो सही ऑप्शन है, जो हमारे कंसेप्ट को रिलेट करता है, वो क्या है, तो उनमें से सही देखना है। और अगर आप कंफ्यूज हो जाते हो, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, कभी-कभी ऐसा लगता है कि राइट ऑप्शन फर्स्ट भी हो सकता है या सेकंड भी हो सकता है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, ऐसे केस में आपको एलिमिनेशन मेथड को अप्लाई करना है। अब ये आप कहेंगे सर ये एलिमिनेशन मेथड क्या है, तो वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा एलिमिनेशन मेथड क्या है। Be confident when you tick the right answer, काफ़ी इंपॉर्टेंट, because यहाँ पे आपकी एग्जाम जो होगी वो ऑनलाइन होगी। तो ऑनलाइन एग्जाम होने के बाद एक बार अगर आपने टिक मार्क करके वो टिक मार्क कर लिया, फिर आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो। तो कभी मतलब एक क्वेश्चन में से सेकंड क्वेश्चन में जाने के बाद, अभी डिफरेंट डिफरेंट मोड्स है, बच्चों के दिमाग में पढ़ने से ज़्यादा पहला क्वेश्चन ये होता है कि किस मोड से एग्जाम होगा, सर गूगल फॉर्म से होगा या टेस्ट मोड से होगा। तो that is not your headache, that is the headache of the college. जो कॉलेज एग्जाम लेगा उनका हेडेक है, वो आपको प्रॉपरली बताएगा, मॉक टेस्ट लेगा। आपको अभी क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ आपके पढ़ाई पे ध्यान देना है कि किस तरीके से हम पढ़े ताकि हमारी ATKT क्लियर हो जाए। कॉन्फिडेंट रहना है आंसर करते वक्त, टिक मार्क करते वक्त।
और किस तरीके से होगा, मोबाइल पे एग्जाम होगा क्या, कैमरा चालू रहेगा क्या, बहुत सारे बच्चे ऐसे ऐसे कमेंट्स करते हैं, वो सारी चीज़ें आप छोड़ दो, उसके पीछे भागोगे तो आप अपनी पढ़ाई से दूर जाओगे। तो पढ़ाई आपको करनी है, ये सारी चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं देना है। तो थियोरी सब्जेक्ट्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं प्रैक्टिकल के बारे में। तो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स जो है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जो है, एलिमिनेशन मेथड मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहे ताकि आपको एलिमिनेशन मेथड कैसा होता है वो आपको मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जो है, जैसे कि अकाउंट्स है, मैथ्स है, अगर आपके और कोई भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स है, अब पहला प्रॉब्लम ये अराइज होता है कि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स में तो आप सम सॉल्व करते थे, अब अगर सम सॉल्व करने के लिए हमें एक एक घंटा लगता था एक सम सॉल्व करने के लिए, तो हम अभी MCQs किस तरीके से अटेम्प्ट करें, सबसे पहले तो किस तरीके से पढ़े ताकि अटेम्प्ट कर पाए। तो आपको क्या करना है, व्हाट टू स्टडी। देखो, short questions based on chapter will be asked, तो शॉर्ट क्वेश्चंस आ सकते हैं, छोटे छोटे पॉइंट्स आपको जो मैथ्स के अगर रहेंगे तो छोटे छोटे कंसेप्ट्स उसके बारे में पूछे जाएंगे। लेकिन आपको मैं फिर से कहता हूँ कि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हो या थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स हो, theory is the base, theory पढ़ो, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हो या फिर आपका थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स हो, जो थियोरी है आपके बेसिक्स के ऊपर, कंसेप्ट्स के ऊपर, वो पढ़ो, उसी से MCQs बनेंगे। Focus on all journal entries and base of the topic. देखो, अगर आपके कोई भी चैप्टर से अकाउंटेंसी रिलेटेड, तो जर्नल एंट्रीज उसके रिलेटेड होते हैं, तो आपको जर्नल एंट्रीज को पढ़ना है ध्यान से। हर चैप्टर के बेसिक्स के कैलकुलेशन जो होते हैं वो पढ़ने हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाओगे तो भी चलेगा, because यही से क्वेश्चंस बनने वाले हैं। जर्नल एंट्रीज के ऊपर, बेसिक्स के ऊपर, चैप्टर का जो कंसेप्ट क्लैरिटी है वो आपका होना चाहिए, उसके ऊपर अगर आप ध्यान दोगे तो आप अकाउंटेंसी से रिलेटेड कोई भी MCQs अटेम्प्ट कर पाओगे। सिमिलरली आपके मैथ्स के सब्जेक्ट के लिए है, छोटे छोटे क्वेश्चन जो बन पाएंगे वो पढ़ना, उसके ऊपर से आप अपने MCQs को अटेम्प्ट कर सकते हैं। Understand the question and then tick the right option, very important point. इसको बहुत बच्चे इग्नोर करते हैं। जितना आप जल्दी एमसीक्यू अटेम्प्ट करने का ट्राई करोगे उतना आपका एमसीक्यू गलत होने का चांस है, because MCQ में एक तो बात क्लियर है कि आंसर आपके सामने है, सिर्फ आपको चार ऑप्शंस में से एक सही ऑप्शन चूज करना है, तो उसके लिए या टिक मार्क करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको क्वेश्चन को दो बार, तीन बार, चार बार पढ़ना पड़ेगा, अंडरस्टैंड कर लो और फिर उसके बाद अपने ऑप्शंस के ऊपर जाना, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट में जाएंगे तो अभी सबसे पहला क्वेश्चन होगा कि मेरे तरफ से आपको क्या-क्या मिलेगा, what will you get here, इस चैनल पे आपको क्या मिलेगा। Because आप इस चैनल पे आए हो, पहली बार आए हो या फिर पहले से इस चैनल से जुड़े हुए हो, तो आपको काफ़ी सारे MCQs इस चैनल पे मिलने वाले हैं। How to attempt MCQs मैं आपको बताऊंगा। अभी तो मैंने आपको सिर्फ थियोरेटिकल बेस एक्सप्लेन किया है, जब हम MCQ सॉल्व करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उसको अटेम्प्ट करना है। तो आपको वीडियोस रेगुलर बेस पे मिलने वाले हैं।
टॉपिक वाइज MCQs मिलेंगे सारे सब्जेक्ट से related. How to use elimination method. अब ये एलिमिनेशन मेथड जैसे मैंने आपको पहले बताया कि मैं आपको अभी बताऊंगा लास्ट में। तो देखो एलिमिनेशन मेथड में क्या होता है कि अगर आपके पास एक क्वेश्चन है, उसके चार ऑप्शंस है, तो अभी चार ऑप्शंस है तो चारों ऑप्शन में से आपको थोड़ा बहुत उस कंसेप्ट के बारे में नॉलेज है। तो कंसेप्ट के बारे में नॉलेज होने के बाद आपको कंफ्यूजन है अभी कि फर्स्ट ऑप्शन राइट है, सेकेंड या थर्ड या फोर्थ, तो आप सबसे पहले गलत ऑप्शन को एलिमिनेट कर दे। जैसे आपको पक्का पता है कि फोर्थ ऑप्शन इसका नहीं हो सकता तो फोर्थ ऑप्शन को कट कर दे। अब आपका क्या हुआ, आप, आपके पास तीन ऑप्शंस बचे। तीन ऑप्शंस में भी ये देखे कि थर्ड ऑप्शन या सेकंड ऑप्शन में से आप कौन सा ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो, ताकि क्या होगा, आप डायरेक्टली चार में से कुछ भी टिक मार्क करके आओगे तो आपके चांसेस बहुत कम रहेंगे राइट आने के, लेकिन एलिमिनेशन मेथड से आपके चांसेस थोड़े बढ़ जाएंगे। मैं ऐसे तो नहीं कह सकता कि एलिमिनेशन मेथड से हंड्रेड परसेंट आपका राइट आएगा, लेकिन जो बच्चे कुछ भी अटेम्प्ट करके आते हैं, जो बच्चे ऑप्शन को पढ़ते नहीं, डायरेक्टली उसको टिक मार्क करते हैं, उनके चांसेस आपको पता है वन परसेंट उनका चांसेस है सही ऑप्शन राइट आने का। लेकिन अगर आप एलिमिनेशन मेथड को यूज़ करोगे, गलत ऑप्शन को ही एलिमिनेट कर दोगे तो सही ऑप्शन तो एक ही बचेगा। तो ऐसे केस में भी आप एलिमिनेशन मेथड यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको यूज़ करके भी बताऊंगा कि उसको किस तरीके से यूज़ किया जाता है जब हम MCQ सॉल्व करेंगे। How to attempt MCQs in theory and practical subject, तो वो भी मैं आपको इस चैनल पे बताऊंगा कि थियरी सब्जेक्ट के MCQs को कैसे अटेम्प्ट करना है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स में जो शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसको कैसे अटेम्प्ट करना है, everything we are going to see. और एक्सपेक्टेड MCQs जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, एक्सेप्ट एक्सपेक्टेड MCQs से आपको आपके कंसेप्ट्स क्लैरिटी के ऊपर मैं फोकस करूंगा। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको MCQs सॉल्व नहीं करवाऊंगा, MCQs के साथ आपको उस कंसेप्ट के बारे में भी बताऊंगा, सो that आपको उस तरीके का अगर पेपर में कोई भी तरी, कोई भी MCQ बना तो आपका सही आंसर उसका आना चाहिए। और ये सारे MCQs के PDFs आपको फ्री में मिलेंगे, कुछ भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको क्या करना है, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर करना है और टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर में जाइए, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करिए और टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करने के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है last minute revision with RSM, या आप डायरेक्टली टेलीग्राम में ढूंढ सकते हो last minute revision with RSM। तो कुछ डेढ़ हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं हमारे उसमें, तो उसको आप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको फ्री में PDF आते रहेगा और वो PDF से आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। तो that's it from this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अभी सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस प्रेस कर लो, सो that आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। Thank you all of you, bye bye, take care, as always work harder, be smarter.